हेलो गाईज कैसे हैं आप लोग मैंने आज यह अलग स्टेटेजी बनाई है जिसमें ITC के रिलेटेड अगर आप देखोगे ITC एक स्लो मुविंग कॉंटर है पर ऐसा नहीं है कि वो कभी ना कभी स्टॉक भागता नहीं है अगर आप देखोगे तो यह कभी-कभी 210 रूपे से 235 रूपे तलग भी टच किया है तो ऐसा नहीं कि वो स्लो कॉंटर है पर मैंने यह करने का कारण यह है कि यह थोड़ा सा थोड़ा सा मतलब इतना अग्रेसिव स्टॉक नहीं है जितना यह अपन प्रेडिक कर सकते हैं पर आप जो भी ट्रेट करते हूं आप देख समझ के औ जो भी मैं वीडियोस दालता हूं मैंने यह थोड़ा सा अलग स्टेजी बनाया है आप इसका वाच कर सकते हो कि अगर आप अभी अभी स्पॉट प्राइज अगर आप ITC का देखोगे तो 205 रुपया 35 पैसा चल रहा है ठीक है आप जून का कॉल अगर 205 का देखोगे तो य 35 पैसा निचे मिल रहा है यह किसे मिल रहा है जब आपका execution होगा तभी आप इसको में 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 की strategy को सेम टाइम सेमें इंप्लीमेंट करना ठीक है नहीं तो आप इंप्लीमेंट मत करना गाई तो अभी जैसे मैं 205 की कॉल ओप्षिन देख रहा हूं 7.85 का है ओके यह थोड़ 12 रुपया पैसी पैसा हो जाती है ठीक है तो आप अगर अगर आप यह में का सेमेंट करते हैं तो इसकी जो ब्रेक इवन है वो 213.50 का हो जाएगा ठीक है तो इसका मतलब क्या हो गया कि इसकी टोटल ब्रेक इवन आपकी यह मैंने की 205 रुपय दिखा रहा है अगर ITC ठीक तो अप्रासिमित आपको 45.50 का प्रॉफिट हो जाएगा अगर ITC इर्रेस्पेक्टिव कितना भी उपर जाए आप प्रॉफिट में निकलेंगे ठीक है इसमें एक अच्छी चीज क्या है गाईस कि आप 210 का कॉल अप्शिन आप जो सेल कर रहे वो तो आपके पॉकेट में आ जाएगा ठीक है तो आपको इसको माइनस करना है मतलब 7.85 माइनस साड़े तीन रुपया ठीक है जब आप माइनस करते हो तो आपका रिस्क लेवल जो जून का है वो 4.35 का है ठीक है तो spread करके रख सकते हो उसकी break even calculate करके तो इसमें probability of profit जाधा होता है क्योंकि अगर आप ये पूरा premium आपके pocket में भी आ जाता है एक example लेलो ठीक है अगर ये suppose एक example लेलो 202 के नीचे रहता है या जैसा भी है आपका ये साड़े तीन रुपया तो pocket में आ जाएगा ठीक है पर इसकी जो break even है ये 205 रुपय वाली वो आपकी sudden जिरो नहीं हो जाएगी ठीक है वो might भी exit करके निकल सकते हैं ठीक है या अगर आपको hold करना है आप June की expiry को भी आप इसको hedging perspective के सबसे use कर सकते हैं 205 की call option की अभी break even आपकी minus करोगे तो साड़े 4 almost 4.35 दिखाएगा और आप उसकी far out of the money 215 आया जैसा भी है आप इसको calculate करना जैसे मैंने आपको बताया 205 की break even कितनी आएगी 212.85 के ठीक है ओके तो वो पिछे ऐसी पैसे के बाद ही आपकी loss start होती है ओके तो तब आप उसकी 215 की या 212 की आप call option जून की expiry की hedge कर सकते हैं ठीक है क्योंकि वो भी इतना far भागेगा नहीं और जब तक वो आएगा touch करेगा तब तक आपका premium या pocket में आजाएग जून में ठीक है और अगर आप नेकेट इसमें रखते हो position 205 का और आप confident रहते हो तो इसमें risk है गाईस साड़े 4.35 का तो अगर आपको लगता है कि आप दोनों मंत का expiry same time पे use करें तो आप यह करिए नहीं तो मत करना ठीक है अगर आपको लगता है कि मेरे पास काफी time है म मेरे पास दो मेने का time almost देड़ मेने का time है ITC को 205 के उपर रहने के लिए या 212 के उपर रहने के लिए तो आप यह implement कर सकते हैं आपको कहीं न कहीं अगर वो premium 7.85 आ जाता है तो आपको साड़े 3 रुपया तो वैसे भी मिल जाएगा profit book करके निकल सकते हैं guys thank you so much guys और आपको अगर और कुछ information चाहिए तो आप comments में डालिए इसमें यह मैं beginners के लिए और जो aggressive trading करते हैं उनके लिए मैं videos बनाते रहता हूं आपको और कुछ information चाहिए तो आप प्लीज इसमें comments में जरूर डालना guys और like करना thank you so much